नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एलर्जी की दवा के बारे में। तो हम सीखेंगे कि कौन से अलग-अलग टाइप की एलर्जीज होती है हमारे शरीर के अंदर, फिर जानेंगे कि उसको किस तरह से ठीक किया जा सकता है, उसका निदान किस तरह से होता है, कौन सी दवाइयाँ यूज होती है। तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में और सीखेंगे एलर्जी के उपचार के बारे में। तो हम ये सब अलग-अलग टॉपिक्स कवर करने वाले कि सबसे पहले जानेंगे कि एलर्जी क्या है, वो अच्छे से समझेंगे, फिर जानेंगे उसके टाइप्स वगैरह क्या है कि कौन से अलग-अलग टाइप की एलर्जी हमें हो सकती है। फिर तीसरी चीज हम सीखेंगे कि उसके रीजंस वगैरह क्या है, कौन से कॉजेज है कि जिसके कारण एलर्जी होती है। फिर उसके सिम्टम्स वगैरह को समझेंगे अच्छे से, डायग्नोसिस यानी कि निदान कैसे हो सकता है वो हम जानेंगे, ट्रीटमेंट के ऑप्शंस देखेंगे और कौन सी दवाइयाँ यूज होती है वो सभी के बारे में हम डिटेल में सीखेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग-अलग दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं एलर्जी की दवा के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि एलर्जी क्या है। तो एलर्जी क्या है कि हमारे बॉडी की या फिर हमारे इम्यून सिस्टम जो है वो एक एबनॉर्मल रिएक्शन करता है कि जब भी हमारे शरीर के अंदर कोई फॉरेन सब्सटेंस एंटर होता है तो तुरंत हमारे बॉडी के जो डब्ल्यूबीसी होते हैं, जो इम्यून सिस्टम होती है, वो उसके सामने रिएक्शन करती है और जिसके कारण एक जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसको हम एलर्जिक रिएक्शन कहते हैं। तो यहाँ पे आप डायग्रामेटिकली समझोगे तो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले आप देखो कि कोई ऐसा एलर्जन, एलर्जन यानी कि ऐसा, अ, सब्सटेंस कि जिसके कारण जो है वो हमें एलर्जी होती है, तो वो हमारी बॉडी के अंदर समझो कि किसी भी तरह से एंटर होता है तो तुरंत हमारे जो इम्यून सिस्टम के जो सेल होते हैं वो जो है वो एक्टिवेट हो जाते हैं और उनके सामने बी सेल जो है वो प्रोड्यूस होते हैं और एक इम्यून सिस्टम जो है वो अपना काम करना शुरू कर देता है। और ये इम्यून सिस्टम जो है वो एबनॉर्मल रिएक्ट करती है वो एलर्जन के सामने, और उसके कारण हमारे शरीर के अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन ई कि जिसको हम आईजीई कहते हैं उसका लेवल बढ़ता है और साथ ही साथ जो एक केमिकल है कि जिसका नाम है हिस्टामाइन, उसका भी लेवल जो है वो हमारे शरीर के अंदर बढ़ता है और उसके कारण कुछ, अ, सिम्टम्स वगैरह देखने को मिलते हैं शरीर के अंदर। तो अब आपको समझना जरूरी है कि एलर्जन क्या है वो सबसे पहले जान लीजिए कि बहुत सारे एलर्जन्स हो सकते हैं और एलर्जन ऐसा सब्सटेंस है कि मान लो कि, अ, कोई एक पर्सन को उसकी एलर्जी होती है तो दूसरे पर्सन को उसकी एलर्जी नहीं भी होती। जैसे कि सबसे पहले आप देखो कि ये जो सोया है या फिर सोयाबीन मान लो, तो सोयाबीन समझो कि कोई एक पर्सन खाता है तो उसको कोई एलर्जी नहीं होती, कोई उसको प्रॉब्लम नहीं होता, पर वही सोयाबीन कोई दूसरा पर्सन खाता है कि जिसको सोयाबीन की एलर्जी है, तुरंत उसके शरीर के अंदर अलग-अलग एलर्जिक रिएक्शंस देखना जो है वो शुरू हो जाएगी।
उसी तरह से आप यहाँ पे देखो कि एग्स वगैरह है, किसी को एग की एलर्जी होती है, किसी को नहीं होती, किसी को पीनट्स यानी कि जो हम मूंगफली कहते हैं उसकी किसी को एलर्जी होती है, किसी को नहीं होती। तो जैसे ही ये मूंगफली आपके शरीर के अंदर एंटर होती है तो समझो कि किसी को उसकी एलर्जी है तो तुरंत उसका बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो एबनॉर्मल रिएक्ट करेगा और उसके शरीर में आईजीई की मात्रा भी बढ़ेगी और साथों साथ हिस्टेमाइन की मात्रा भी बढ़ने लगेगी। तो एलर्जी के आप टाइप समझ लो अच्छे से सबसे पहले। तो किसी को ड्रग्स की भी एलर्जी होती है, जैसे कि हम सीखते हैं कि पेनिसिलिन के समझो कि किसी को एलर्जी है, किसी को सेफालोस्पोरिन क्लास के ड्रग्स की एलर्जी या फिर किसी भी अलग अलग मेडिसिन की लोगों को एलर्जी होती है। तो एलर्जी का सबसे पहला टाइप ये है कि किसी की ड्रग या फिर किसी मेडिसिन की आपको एलर्जी है। फिर सेकंड हम टाइप देखें तो वो है फ़ूड एलर्जी। कि अलग अलग टाइप के जो फूड्स होते हैं, जैसे कि मिल्क है, तो कुछ लोगों को मिल्क की एलर्जी होती है कि जो मिल्क संबंधित कोई भी चीज़ वो खाते हैं तो तुरंत उनको एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलती है उनके शरीर के ऊपर। फिर इसी तरह से फ़िश है, सेल फ़िश है, एग्स वगैरह है, पीनट्स है, ट्री नट्स आप देख लो, वीट है या फिर सोयाबीन। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग टाइप के फूड्स की लोगों को एलर्जी होती है। फिर तीसरा हम देखें तो इंसेक्ट की एलर्जी, मतलब कि कोई इंसेक्ट बाइट करता है, जैसे कि मॉस्किटो जिसको मच्छर कहते हैं, कि मच्छर ने के काटने के बाद तुरंत आपके बॉडी के ऊपर इस तरह से एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलते हैं, या फिर मधुमक्खी के काटने से भी ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो देखने को मिलते हैं। तो जैसे कोई ये इंसेक्ट बाइट करता है एलर्जिक रिएक्शन होना शुरू हो जाती है। चौथी हम देखें तो लेटेक्स, कि लेटेक्स या फिर जो रबर होता है उसकी भी लोगों को एलर्जी होती है। तो कई बार प्रोडक्ट भी इस तरह से यूज करते कि लेटेक्स फ्री हो, रबर फ्री प्रोडक्ट वो यूज करते कि जिससे ये प्रॉब्लम ना हो। पांचवा हम देखें तो मोल्ड के कारण भी एलर्जी हो सकती है कि इस तरह से देखो कि दीवारों के ऊपर भी इस तरह से मोल्ड वगैरह कई बार जम जाती है, या फिर जो अलग अलग टाइप के मशरूम्स होते हैं तो कोई एक पर्सन उसको खाता है जो आ, खाने लायक जो मशरूम्स होती है तो उसको कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, पर किसी को मान लो वो मशरूम की या फिर मोल्ड की एलर्जी है तो उसको बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस हो जाते हैं। फिर एनिमल्स की एलर्जी के लाइक कैट वगैरह है, डॉग वगैरह है, तो उनके भी एलर्जी हो जाते हैं कि उनके डिस्चार्ज के कांटेक्ट में आते हैं, उनके बाल के कांटेक्ट में आते हैं, तो भी लोगों को जो है वो एलर्जी हो जाती है। फिर पोलन की एलर्जी काफ़ी ज़्यादा लोगों को होती है कि जैसे ही एटमॉस्फेयर के अंदर पोलन की मात्रा जो है वो बढ़ती जाती है, ऐसे ऐसे उनको एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो देखने को मिलते हैं। तो रीजंस यही सब है कि जितने भी अलग अलग टाइप है उसी रिलेटेड रीजंस है कि जैसे कि किसी को डस्ट है उसकी एलर्जी है तो डस्ट के कारण उसको ये प्रॉब्लम हो सकता है, तो वो एक रीजन बनेगा आपके लिए एलर्जिक रिएक्शन के लिए। ऐसे ही समझे कि इनहेलेशन के थ्रू पोलन आपके बॉडी के अंदर गई है तो उसके कारण आपको शरीर में एलर्जी हो जाएगी। उसी तरह से एनिमल डेंडर्स वगैरह है, फिर मधुमक्खी के काटने से, किसी दवाई के कारण, मिल्क है, मेडिकेशन है, लेटेक्स है, ज्वेलरीज वगैरह है। तो ऐसे बहुत सारे जो एलर्जेंस होते हैं उसके कारण आपको एलर्जी होती है। अब जो मेन समझना है उसके सिम्टम्स के बारे में, तो अलग अलग सिम्टम्स जो है वो देखने को मिलते हैं। तो उसमें पहला हम सिम्टम देखें कॉमन, तो वो है रैशेस बन जाना आपके स्किन के ऊपर। के मान लो कि किसी को एलर्जी है और वो एलर्जन के कांटेक्ट में जैसे ही आता है तो स्किन के ऊपर इस तरह से ये दाने बनना शुरू हो जाते हैं कि जिसको हम रैशेस वगैरह कहते हैं। फिर सेकंड हम देखें तो इस तरह से एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो आपके शरीर के ऊपर देखने को मिलती है कि इस तरह से ये आप देख रहे हैं कि पिंपल लाइक स्ट्रक्चर डेवलप होना शुरू हो जाता है एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे। फिर स्वेलिंग हो जाती है लिप्स के ऊपर। तो आप देखो कि जैसे आपको आप एलर्जन के कांटेक्ट में आता है या फिर किसी इंसेक्ट ने आपको बाइट कर लिया तो तुरंत उसके एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे स्वेलिंग हो जाएगी आपके लिप्स के ऊपर। फिर फेस के ऊपर कुछ लोगों को सूजन आ जाती है। फिर एक और सिम्टम हम देखें तो उसके कारण आपको ईचिंग होती है, काफी ज्यादा ईचिंग होती है, खुजली होती है जिसको हम कहते हैं कि जहाँ पे भी ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप हो रहे हैं तो स्पेशली आपको ईचिंग होती है। फिर रनी नोज कि जिसको बहती नाक हम कहते हैं या फिर स्नीजिंग जैसा आपको फील होता है। फिर लैक्रिमेशन एक खास यहाँ पे देखने को मिलता है कि जो आपकी आंखों में से जो है वो पानी आने लगता है, वाटर आइज जिसको हम कहते हैं, या फिर ब्रीथिंग प्रॉब्लम होता है किसी को कि अगर उसको एलर्जी है किसी सब्सटेंसेस की और उसके कांटेक्ट में आते हैं तो तुरंत उसको ये प्रॉब्लम होना शुरू हो जाता है। फिर नाक में से पानी आने लगना, ये एक सिम्टम डेवलप होता है। और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के रिलेटेड कुछ सिम्टम्स जैसे कि नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील करता है, पेट में दर्द होना, ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम होना, डिजीनेस और कुछ लोगों को डायरिया वगैरह हो जाते हैं। तो ये है मेन दस ऐसे सिम्टम्स कि जो एलर्जी के कारण होते हैं। फिर अब बात समझनी है अच्छे से डायग्नोसिस के बारे में कि उसका निदान कैसे हो सके, कैसे हम रीजन फाइंड आउट कर सके कि आपको एलर्जी क्यों हो रही है और कितनी मात्रा में एलर्जी आपके शरीर के अंदर बढ़ी है। तो सबसे पहले मेडिकल हिस्ट्री पेशेंट की चेक की जाती है कि उसमें प्रॉपर अच्छे से पूछा जाता है कि उसको कोई दवाई की एलर्जी है या नहीं, या फिर पास्ट में कोई दवाई खाई थी और उसके कारण कोई एलर्जिक रिएक्शन हुए थे या नहीं। तो प्रॉपर एक मेडिकल हिस्ट्री चेक की जाती है, एलर्जी टेस्ट भी किया जाता है, आईजीई टेस्ट परफॉर्म किया जाता है और सिम्टम बेस्ड भी डायग्नोसिस हो जाती है। तो मेडिकल हिस्ट्री में खासकर पूरी A to Z history patient के लिए जाती है। उसके लिए प्रॉपर उसके साथ पेशेंट काउंसलिंग होना जरूरी है कि मान लो पेशेंट के साथ 10 मिनट 15 मिनट आपको अच्छे से जो बातचीत करनी होती है कि जिससे आपको पता चलता है कि उसको पास्ट में कोई प्रॉब्लम था या नहीं, कौन सी दवाइयाँ वगैरह ली थी। फिर एलर्जी टेस्ट आप करवा सकते हैं कि जिससे पता चलेगा कि कौन से एलर्जन के कारण आपको ये एलर्जीज वगैरह हो रही है।
फिर तीसरा जो है वो आईजीई टेस्ट किया जाता है कि जिसको इम्यूनोग्लोबुलिन ई टेस्ट कहा जाता है कि जैसे हमने स्टार्टिंग में एक देखा कि जैसे ही एलर्जन हमारे शरीर में एंटर होते हैं तो आईजीई जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो आईजीई कितनी मात्रा में है वो टेस्ट से पता चलता है और उसका इस तरह से रिजल्ट मिलता है। तो जो एडल्ट होते हैं उनमें थ्री से लेकर फोर ट्वेंटी थ्री के आसपास जो है वो आईजी लेवल होता है और जो आइडियल लेवल जो हम मानते हैं वो रहना चाहिए सौ से कम की, जिसके कारण कोई भी एलर्जिक रिएक्शंस आपके शरीर के अंदर देखने को नहीं मिलती। तो यहाँ पे आप एक रिपोर्ट देखोगे तो इजीली समझ में आएगा कि यहाँ पे एक रिपोर्ट है कि जिसके अंदर पेशेंट का आईजी लेवल आप देखो तो 916 के आसपास है। तो उसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि उसका 100 के नीचे होना चाहिए, पर उसके बजाय ये 916 जितना है। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि आईजी का लेवल जो है वो कितना बढ़ा हुआ है, कितना इंक्रीज हुआ है आईजी लेवल, और जितना आईजी लेवल ज़्यादा होता है उतने आपके शरीर के अंदर एलर्जिक रिएक्शंस जो है वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो टारगेट ये रहता है कि उसको कम करके 100 से नीचे आप ला देते हैं तो तुरंत ये प्रॉब्लम जो है वो ठीक हो जाता है। फिर सिम्टम बेस्ड डायग्नोसिस होता है कि पेशेंट के सिम्टम्स चेक किए जाते हैं कि शरीर के ऊपर उसको रैशेज है, ब्लिस्टर डेवलप हुए हैं, नाक में से पानी आ रहा है, सूजन देखने को मिल रही है नहीं, आइज में इरिटेशन मतलब कि आइज में से पानी आने लगना, इचिंग जैसा फील कर रहा है, तो उसके सिम्टम्स पर से पता चलता है। फिर अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो ट्रीटमेंट में जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है एलोपैथिक मेडिसिन का, वो हम आगे समझेंगे। फिर होम्योपैथी में भी उसका इलाज दिया गया है और आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी उसमें यूज की जा सकती है। तो शुरुआत करते हैं एलोपैथिक मेडिसिन में। तो उसमें एंटी हिस्टेमाइंस जो है वो सबसे ज्यादा यूज होते हैं, because जो हमने शुरुआत में देखा कि हिस्टेमाइन की मात्रा जो है वो शरीर में बढ़ती है और उसके कारण एलर्जिक रिएक्शंस काफी ज्यादा होते हैं। तो एंटी हिस्टेमाइंस का यहाँ पे लेना काफी जरूरी बनता है। हिस्टेमाइन को कम करने के लिए ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स भी यूज किए जा सकते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, एंटी आईजी ड्रग की जो आईजी की मात्रा को कम करेगी, और लोशन एंड क्रीम्स के भी ऑप्शन रहते हैं कि जो आप टॉपिकली यूज करते हैं। तो शुरुआत करते हैं एंटी हिस्टेमाइन से। तो एंटी हिस्टेमाइन में सबसे फेमस जो मेडिकेशन है वो है फिनाइरामाइन मेलेट। इसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख रहे हैं एविल 25 करके। तो उसके एक या दो टैबलेट जो वो पेशेंट जो वो दिन में ले सकता है कि उसका डोज रहता है 25 से लेकर 50 मिलीग्राम जितना आपको पर डे में लेना है। तो आप ये 25 मिलीग्राम के टैबलेट रहे हैं तो वो उसको एक बार या फिर इसको दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। फिर सेकंड ऑप्शन बनता है उसका इंजेक्शन का ही, कि फिनाइरामाइन एविल का ही आप देखो तो इंजेक्शन आता है तो वो भी सेम डोज में यूज किया जाता है। फिर क्लोरफिनाइरामाइन का भी एक ऑप्शन है आपके पास कि जिसका डोज रहता है दो से लेकर चार एम जी जितना ओरली पर डे जितना। तो समझे कि उसके आप दो मिलीग्राम के टैबलेट यूज कर रहे हैं तो उसको दिन में दो बार आप ले सकते हैं, और चार मिलीग्राम का समझे कि आपके पास टैबलेट है तो उसको दिन में एक ही बार जो है वो यूज करनी चाहिए।
तीसरा ऑप्शन बनता है लोराटाडिन के टैबलेट्स का, कि जिसका डोज रहता है 10 एम जी पर डे ओरली रहता है कि ये जो 10 मिलीग्राम की जो टैबलेट है वो सिर्फ एक ही बार जो है वो पेशेंट को लेनी होती है दिन में। चौथा ऑप्शन देखें तो सेट्रिजिन के टैबलेट्स का रहता है कि उसका भी सिमिलर डोज है लोराटाडिन की तरह ही, कि 10 एम जी जितना ओरली आपको लेना होता है दिन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार। तो ध्यान ये रखना है कि एक ही टैबलेट ले 10 मिलीग्राम का, 5 मिलीग्राम का समझो कि आपको मिलता है तो वो दो टैबलेट खा सकते हैं। पांचवा ऑप्शन बनता है लीवोसेट्रिजिन का, कि जो 5 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है और उसका डोज रहता है 5 M G orally per day, मतलब कि एक ही टैबलेट जो है वो पेशेंट दिन में इसकी यूज करता है। छठा है फैक्सोफिनाडिन का, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सनोफी का एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन एलेग्रा करके, कि 120 मिलीग्राम के टैबलेट्स वहां पे आपको मिलते हैं और आईपी के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू उसको बनाए हुए थे। तो उसका जो डोज रहता है 120 से लेकर 180 मिलीग्राम जितना रहता है पर डे जितना। तो ये टैबलेट सिर्फ और सिर्फ आप दिन में एक ही खाएं तो वो बेटर रहता है कि जिससे साइड इफेक्ट्स वगैरह जो है वो कम हो। सातवां ऑप्शन देखिए एंटी हिस्टामाइंस के अंदर, तो वो है बिलास्टिन के। तो ये काफी एक नई मेडिकेशन है एंटी हिस्टामाइंस के अंदर कि जिसका डोज रहता है 20 एम जी पर डे जितना। अब सेकंड है हमारे पास ऑप्शन, वो है ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स का। तो ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स के अंदर मॉन्टेल्यूकास्ट जो काफी फेमस मेडिकेशन है कि जिसका डोज रहता है 10 एम जी पर डे जितना, और उसका कॉम्बिनेशन भी अवेलेबल होता है जहाँ पे आप देख सकते हैं कि मॉन्टेक एलसी करके जो है कि जिसके साथ एंटी हिस्टामाइन कॉम्बिनेशन में है लिवोसेट्रिजिन, और ये जो है वो टैबलेट आपको एक ही लेनी होती है। अब बात करते हैं तीसरे ऑप्शन की, वो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का, कि एलोपैथी में स्टेरॉइड्स भी यूज किए जाते हैं एलर्जी को ठीक करने के लिए। तो प्रेडनिसोलोन का सबसे पहले एक ऑप्शन यहाँ पे बनता है कि जिसका डोज रहता है पाँच से लेकर 60 मिलीग्राम ओरली पर डे के हिसाब से। तो प्रॉपर आपको मेडिकल सुपरविजन में स्टेरॉइड यूज करने होते हैं, because steroid से भी कई बार साइड इफेक्ट्स जो है वो बढ़ सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है। सेकंड ट्राइएम्सिनोलोन का यहाँ पे ऑप्शन रहता है कि जो किनाकोट करके उसका एक फेमस मार्केटेड फॉर्मेशन, इसका इंजेक्शन भी अवेलेबल होता है, एज वेल एज क्रीम भी अवेलेबल होती है और टैबलेट भी अवेलेबल होता है कि जिसका डोज खासकर रहता है चार से लेकर बत्तीस मिलीग्राम जितना रहता है पर डे के हिसाब से। तो उसी का आप यहाँ पे देख सकते हैं पेस्ट आती है, तो वो जो है वो पेशेंट दिन में एक या फिर दिन में दो बार जहां पे वो एलर्जिक रिएक्शंस हुई है वहां पे जो आप लगा सकते हैं। तीसरा देखें तो डेक्सामिथासोन का ऑप्शन रहता है, डेक्सोना के यहाँ पे आप टैबलेट्स देख सकते हैं, तो उसका डोज रहता है 0.5 से लेकर 5 मिलीग्राम पर डे जितना। पर ध्यान ये रखना है कि जब भी आप ये मेडिकेशंस लेते हैं तो दो टैबलेट के बीच में एटलीस्ट 6 से 8 घंटे का टाइम इंटरवल रखना काफी जो है वो जरूरी बनता है। चौथा ऑप्शन है बीटामिथासोन का, कि वो भी सेम डेक्सामिथासोन की तरह ही उसका डोज रहता है 0.5 से लेकर 5 मिलीग्राम ओरली पर डे जितना।
डेफ्लाजाकोट भी यहाँ पे एक ऑप्शन है कि जिसका इनिशियल डोज रहता है 60 से लेकर 120 ट्वेंटी पर डे पर। ये ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन दिन तक ही लेना चाहिए। ज़्यादा दिन तक लेने से उसके साइड इफेक्ट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये सभी मेडिकेशंस की इंडिविजुअल वीडियोस भी अवेलेबल है। तो PHARMAROCKS चैनल में आप मेडिसिन प्लेलिस्ट में जाओगे तो ये सभी मेडिकेशंस के आपको इंडिविजुअल वीडियोस भी डिटेल में सीखने के लिए मिल जाएंगे। छठा ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे मेड्रोल के टैबलेट्स का कि जिसके अंदर सॉल्ट कंटेंट रहता है मिथाइल प्रेडनिसोलोन और उसका डोज रहता है चार से लेकर बत्तीस मिलीग्राम जितना पर डे जितना। अब स्टेरॉइड्स के बाद चौथा ऑप्शन हमारे पास है एंटी आईजीई ड्रग का, कि ये कोई भी दवाइयों से आपका आईजीई लेवल कम नहीं हो रहा, एलर्जी कम नहीं हो रही, कि मान लो अर्टिकेरिया के आपको सिम्टम है, एलर्जिक रिनाइटिस के सिम्टम्स है, अस्थमा के ट्रीटमेंट सिम्टम्स हो रहे हैं आईजीई बढ़ने के कारण, तो फिर आपके पास ये ज़ोलेयर का ऑप्शन रहता है कि जिसके अंदर दवाई रहती है ओमेलिजुमेब। तो उसका डोज जो वो प्रॉपर कैलकुलेशन से फाइंड आउट किया जाता है कि आपका आईजी लेवल कितना है, एज कितनी है, हाइट वेट वगैरह कितना है, उसके अकॉर्डिंग टू डोज जो है उसका तैयार होता है। कि जो आप ज़ोलेयर की वेबसाइट ओपन करते हैं तो वहीं पर आपको डोज कैलकुलेशन जो है वो मिल जाती है कि जिसका जो सिंगल यूज वायल खासकर 150 मिलीग्राम के अंदर अवेलेबल होता है। फिर अब बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की। तो होम्योपैथी के अलग अलग ऑप्शन है हमारे पास, जैसे कि आर्सेनिक एल्बम का एक ऑप्शन बनता है, फिर एलियम कैपा का ऑप्शन मिलता है, नेट्रम मूर है, सबाडिला है और अरुंडो। तो उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशंस आप देखो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्सेनिक एल्बम करके थर्टी सी एच के अंदर और अरुंडो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये दोनों ड्रॉप्स है वो दो या तीन ड्रॉप पेशेंट यूज करते हैं पानी में डाल के दिन में तीन बार, या फिर मैक्सिमम आप पांच जितने ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं दिन में दो बार, और उसको डाइल्यूट करना होता है पानी के अंदर। फिर दूसरा ऑप्शन बनता है एलियम कैपा का, यहाँ पे आप देख सकते हैं, नेट्रम मूर का यहाँ पे है और सबाडिला के, जिसके थर्टी सी एच में ही कॉन्सेंट्रेशन में आपको ये होम्योपैथिक ड्रॉप्स मिल जाते हैं। पर उसको आपको प्रॉपर जो होम्योपैथिक फिजिशियंस है उनके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग टू ही प्रॉपर यूज करने चाहिए। अब बात करते हैं आयुर्वेदिक्स के अंदर। तो आयुर्वेदिक में हिमालय ब्रेसोल का एक ऑप्शन काफी अच्छा रहता है आपके पास कि जिसके दो टैबलेट पेशेंट दिन में दो बार यूज करता है, कि जिसमें हल्दी वगैरह के एक्सट्रैक्ट रहते हैं, उसके केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स रहते हैं और तुलसी के एक्सट्रैक्ट रहते हैं, कि जिसके एक नेचुरल आपको एक रेमेडी मिलती है कि जिससे आपकी एलर्जी वगैरह कम होती है। क्रीम एंड लोशंस में आप देखो तो आपको ये खास यूज करना चाहिए कि जहाँ पे एलर्जिक रिएक्शंस आपको हो रही है तो वहाँ पे आपको ये कैलेड्रिल का जो लोशन होता है वो खास लगाना चाहिए कि जिससे आपकी खुजली वगैरह कम हो जाएगी और वो जो रैशेस बने हैं वो धीरे धीरे काफ़ी खत्म हो जाएंगे। तो उसके अलग अलग मार्केट फॉर्मुलेशन आपको मिल सकते हैं कि कैलोमाइन करके लोशन आता है, कैलेड्रिन आता है। बच्चों में ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो हिमालय का एक आपके पास ऑप्शन बनता है कैलेमाइन लोशन का कि जो बच्चों के लिए बना है। फिर क्रीम्स में हम देखें तो बेटनोवेट एन और बेटनोवेट सी के आपके पास ऑप्शन रहते कि जो दिन में दो या तीन बार पेशेंट लगा सकता है। और आखिरी एक ऑप्शन देखें तो डर्मीकेम ओसी और डर्मीकेम ओसी प्लस के जो अल्केम लेबोरेटरीज उसको बनाते हैं तो ये भी क्रीम के ऑप्शन आपके पास रहते हैं। तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है कि बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.